न évसकार आप देख रहे हैंँ सिस्टी तयल का और आपको लाइव खबर दिखाएं हैं आप फ्लारगंज गेट के पास जहां पर सिंए फ्लाइंग के जो रेड है वह पड़ी है और मैडिकल श्टोर पे रेड है फिलाल भी जाुरी है जहां पर CM FLYING के जो टीम है लगातार करवाई जारी है आए दिन जो है यहां पर सिकायते मिलती रहती है और जिसको लेकर परसासन और पुलिस की तरफ से लगातार जो कारवाई की जाती है समय समय पर कई दिन पहले भी जब एक ऐसे ही MTP जो किट है वो बरामत की गई थी और लगातार जो ऐसे केस हैं वो सामने आ रहे हैं कि अभी अधिकारियों से बात नहीं हुई है कि क्या यहां पर सिकायत मिली थी और किसको लेकर के यहां पर लाइव खबर देख पा रहे हैं जहां पर CM के जो अधिकारी है उनकी तरफ से जो कारवाई की जारी है सबस्पेक्टर रामेर जो है वो इस टीम को लीड कर रहे हैं क्या जानकारी है उनसे जानने की कोसिस करेंगे सर क्या सिकायते मिली थी आप लोगों को तो जरूर हम बात करेंगे इनसे अभी लेकिन टीम की जो कारवाई है और इस खबर को आप शेर किजिए जादा से जादा चार जो लिफापे हैं यहां से सील बंद किये गए हैं और क्या इसमें निकला है वो भी हम अधिकारियों से जो है बात करने की दोसिस करेंगे कि क्या इनके अंदर पाया गया है फिलहाल यहां पर करनाल से जो टीम आई है और उनकी तरफ से कारवाई की जारी है सलाहर गंज गेट के पास जो मेडिकल स्टोर है वहाँ पर सीम फ्लाइं करनाल की टीम पहुंची है और यह आप देख पा रहे हैं कि सलाहर गंज गेट के आसपास की जो गठना है यह सलाहर गंज गेट है ठीक है उसके पास की जो घटना है और यहां पर पुलिस बल भी है वो भी मौके पर पहुंचे हैं और कारवाई की जारी है सीम फ्लाइंग बताया जा रहा है कि सीम फ्लाइंग करनाल से जो यह टीम आई है और सबिस्पेक्टर रामेर जी हैं वो इस टीम को लीड कर रहे हैं और क्या अंदर से निकल के आता है किस तरह की क्या सिकायते थी या कुछ वैसे ही रूटीन जो चेक था उसके आधार पर जो कारवाई को लेकर के ये लोग आए हैं अलांकि ऐसा नहीं हो सकता कि जो सीम फ्लाइंग की टीम हमेशा वहीं जाती है जहां पर उनको कुछ सिकायते मिलती है ये हम आपको सलारगंज गेट के पास है और ये कन्या वरिष्ट माध्यमिक विधाल्या है वहां से उसी गली में सीम फ्लाइंग की जो रेड है वो की जा रही है और मैडिकल स्टोर है जहां पर देख पा रहे हैं कि टीम लगातार कारवाई अंदर की जा रही है और चार फिलहाल लिफाफे हैं जो तैयार किये गए हैं सील पैक किये गए हैं और पुलिस आप लोकल पुलिस परसासन है जो वो भी पहुंचा है अलंकि हमारे पास भी अभी कुछ खास जानकारी नहीं है क्योंकि अभी टीम के जो सदश्य है उनसे कुछ बाचित नहीं हो पाई है लेकिन जब अधिकारी यहां से निकलेंगे तो आपको जरूर इस खबर के माध्यम से हम आप से शेयर करेंगे लेकिन लगातार जो टीम है वो पारवाई कर रही है यह लिफाफे इनके हाथ में जो देख पा रहे हैं आप अधिकारियों को जो अधिकारी हैं उनके हाथ में जो लिफाफे हैं वो देख पा रहे हैं चार फिलाल लिफाफे जो हैं वो सील बंद किये गए हैं और उसके बाद अंदर और भी जो कारवाई है चानवीन है वो लगातार सीम फ्लाइंग के तरफ से सीम फ्लाइंग के जो टीम है वो उनके द्वारा किया जा रहा है गव्लाइं है कि से एक बाद बाद करेंगे हैं व रखुड़ा से अधिन हैं और बाद सब्सक्राव बाद किसे नहीं है जो और प्ले आजिए बाद किसर्फ कर लंडू दर्लत कर्म जा लाघन सा जुआए वहां और लोगा निकोँए ज़िए वहां जो प्रतार है और अधिकारी हैं जो उनसे भी ज़रूर बातचीत करेंगे हम फिलहाल जो लगातार इसकी कारवाई है सीएम फ्लाइंग की तरफ से मेडिकल स्टोर पर वो चानवीर की जारी है और अधिकारी है जो मोके पर पहुंचे हैं सीएम फ्लाइंग के तरफ से दो दर्शक अभी अभी हमारे साथ जुड़े हैं उनको जानकारी दे रहे हैं कि सलार्गंज गेट है जो आर्या वरिष्ट कन्या माहत्यमिक विजो विदाल्या है वहाँ पर उस गली में एक मेडिकल स्टोर है और वहाँ पर सीएम फ्लाइंग की टीम है उसके द्वारा जो ठापे मारी की गई है और आए दिन जो मेडिकल स्टोर से कहीं ना कहीं से एम टीपी की जो किट है तीन चार दिन पहले भी इसी इलाके से जो एम टीपी किट थी वो ब्रामत की गई थी लेकिन उसके बावजूद भी ऐसी स्कायते रूटीन में आती रहती है कि आती रहती है तो इसके बाद यहां पर आप देख पा रहे हैं कि आसबात में भी जो माहूल है जो पुलिस बल है वो भी लोकल परसाशनिया पर है और यह फिलहाल सलारगंज गेट की तरफ जो देवी मंदर सी रोड आता है देवी मंदर से होते हुए और आरिया कन्या वरिष्ट माद्यमी जो विधाल्या है उसके ठीक आगे यह मैडिकल स्टोर है उसी गली में जो कलंदर पीर की तरफ जाता है और यहां पर जो उनके ब्यान है क्या अंदर से मिला है किस तरह का क्या मामला है वो हम आपको जरूर बताएंगे और यह टीम देख पा रहे हैं स्यम फ्लाइंग के सदस्य है टीम के जो सदस्य है यहां पर कुछ लोग बाहर हैं और कुछ लोग जो अंदर है उनके तरफ से लगातार करवाई की जा रही है अब देख पा रहे हैं स्लारगंज गेट के पास मेडिकल स्टोर है विनायत मेडिकल स्टोर के पास से जहां पर स्यम फ्लाइंग की तरफ से जो टीम के द्वारा जो चापे मारी की गई है और इस चापे मारी में जो फिलहाल जो जानकारी हमारे पास है वो सामने आप लिफा पर देख रहे हैं यह फिलहाल जो लिफा पर हैं यह सीम फ्लाइंग की तरफ से सील किये गए हैं आलंकि क्या मिला है वो फिलहाल सपस्ट नहीं है लेकिन जो कारवाई है सीम फ्लाइंग की तरफ से वो की जा रही है अधार जरूर लग रहा है क्योंकि बारे की से जांच की जा रही है जांच की जा रही है अधेशने आ रही है देख सेने हैं क्या फ़ीव फ्लाइंग द्वाँआ है ज़ेख दुरे से लाइग की जा रही है ज़्य में ग्रोर को तरह गरूर शेल करिया समय लगता है, स्वास्ट अधार के नचारमें शर्वाचित काहने केँ और जब्त काने है लगातार आप इस खबर से जुड़े रही है और जो अंदर से क्या कुछ मामला निकल के आता है वो हम आपको जरूर जानकारी देंगे फिलाल के लिए बस इतना ही और दोबारा से जब टीम निकलेगी वो भी हम आपको जरूर सीटी तहलका के माद्यम से दिखाएंगे बहुत बहुत शुक्रिया आप